दोनों लाइट को ऑन करता हूं एक साथ। जैसे ही दोनों लाइट को ऑन करूंगा तो स्क्रीन पे आपको कुछ बनता हुआ दिखाई देगा। Let's see what happened. अब यहां पे देखो दो वेव आपस में क्रस्ट टफ टकराने लगे। टकराने के बाद आपके पास ये स्क्रीन पे कुछ बन रहा है, देखो एक पैटर्न, बीच में ब्राइट फिर डार्क फिर ब्राइट फिर डार्क एंड सो ऑन, ऐसे अल्टरनेटिवली चल रहा है। चल रहा है क्या? सो अगर हम बात करें बच्चों कंस्ट्रक्टिव के लिए, प्लीज बात नहीं करिएगा, समझने का प्रयास करिएगा, please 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 थोड़ा ध्यान दो। अगर हम बात करें इंटेंसिटी और विड्थ ऑफ स्लिट के बीच में अगर हम बात करें, जैसे हम बोले दो स्लिट्स था आपके पास, ये एस वन था और ये एस टू था। यहाँ से कोई लाइट ऐसे जा रही थी, यहाँ से कोई लाइट ऐसे जा रही थी। इसकी एम्पलीट्यूड ए था और इसकी एम्पलीट्यूड बी था। अब इन दोनों के विड्थ, विड्थ का भी तो फर्क पड़ेगा कितना ओपनिंग है, है कि नहीं। मान लेते हैं इसका विड्थ डब्ल्यू ए है और इसका विड्थ डब्ल्यू बी है। अगर मान लो एक छोटा सा इस रूम में एक छोटा सा हम होल कर दें तो उस होल से कितनी लाइट आएगी, कम। अगर उसी होल को थोड़ा सा बड़ा कर दें, उधर लाइट जल रहा है तो लाइट कितनी आएगी, ज़्यादा। जैसे विंडो देखा होगा, विंडो थोड़ा सा खोलोगे तो लाइट कम एंटर करेगा, थोड़ा ज़्यादा खोलोगे तो ज़्यादा एंटर करेगा। इसका मतलब इंटेंसिटी जो है वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, विड्थ के। इंटेंसिटी किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, विड्थ के ना। जितना विंडो खोलोगे उतना ही ज़्यादा तो ला-, लाइट अंदर आएगी। जैसे मान लो हमारे पास यहाँ पे विंडो लगा हुआ है, ये मान लो विंडो है ऐसे, हम विंडो में सिर्फ अगर इतना पोर्शन खोल दें, इतना बंद है, ये पूरा बंद है, तो सिर्फ थोड़ा सा लाइट आएगी। विड्थ अगर थोड़ा सा और बढ़ाते हैं तो इंटेंसिटी क्या होगी अंदर, इंटेंसिटी बढ़ती जाएगी नहीं बढ़ती जाएगी। तो हम ऐसे लिख सकते हैं ना, intensity is directly proportional to, आ, ये बात कर लेते हैं width of relation between width and intensity, ऐसे लिख लो, relation between width of slit and amplitude और इंटेंसिटी, एम्पलीट्यूड और इंटेंसिटी। थोड़ा समझो बेटा, ठीक है। सो हमारे पास क्या होगा, intensity is directly proportional to width of slit, कितना ज्यादा ओपनिंग होगा, ठीक है। अब थोड़ा सा ध्यान से सुनना, मैंने कल आपको बताया था इंटेंसिटी था वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था एम्पलीट्यूड का स्क्वायर, याद आ रहा है क्या कुछ कुछ? तो अगर इसका एम्पलीट्यूड ए था तो इसकी इंटेंसिटी क्या हो गई थी, आई ए। इसकी एम्पलीट्यूड अगर बी थी तो ये क्या हो गया था, I B is directly proportional to B square. ऐसे लिख सकते हैं क्या, जल्दी बताओ। सो अगर हम आपसे बोलें आई ए मतलब intensity अपॉन ए और intensity of B is equal to क्या होगा, विड्थ ऑफ ए अपॉन में विड्थ ऑफ बी, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के क्या है, directly proportional, is equal to क्या होगा, एम्पलीट्यूड का स्क्वायर। इसका मतलब क्या होगा, ए का स्क्वायर अपॉन में बी का स्क्वायर। लिख सकते हैं क्या फॉर्मूला, समझ में आ रहा है मैंने क्या लिखा? ऐसे देखो, A is directly proportional to B, ऐसे लिख सकते हो, intensity is directly proportional to width. और हमको पता है जो wi-, अ, इंटेंसिटी होता है वो किसके प्रोपोर्शनल होता है, एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के बराबर। तो ये इंटेंसिटी है एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के बराबर, तो तीनों को इक्वेट कर लो, इसका जो कांस्टेंट होगा क्या हो जाएगा आपस में, कट जाएगा नहीं कट जाएगा, तो ये आपके पास फॉर्मूला आ जाएगा। बात समझ आ गई? नोट कर लो फटाफट इस फॉर्मूले को, इस फॉर्मूले का भी हम लोग को जरूरत पड़ेगा, न्यूमेरिकल्स इस पे ही पूछा जाता है। नेक्स्ट हेडिंग लिखिए बच्चों, variation in the intensity of light, in the intensity of light, variation in the intensity of light with the phase difference, with the phase difference between, between the waves emitted from, between the waves emitted from the coherent source. Very important, very important, very important. थोड़ा ध्यान समझेंगे। Emitted from the coherent source. अब देखो बेटा, अगर हम बात करें ये दोनों सोर्स अगर कोहेरेंट हो जाए, कोहेरेंट होने का मतलब है यहां पर सिंगल पेरेंट सोर्स यूज हो रहा होगा, है ना, single parent source. Single parent source का मतलब होगा यहां की इंटेंसिटी और यहां की इंटेंसिटी, दोनों इंटेंसिटी आपस में कैसी होगी, बराबर। तो लिखेंगे for coherent source of light, for coherent source of light I A equal to I B equal to, इसको हम लोग बोल लेते हैं आई नॉट। आई नॉट का मतलब यहां से जो आई नॉट निकल रहा था वही यहां पर भी हो गया, ये आई नॉट हो गया और ये भी आई नॉट हो गया।
प्लीज समझने का प्रयास करेंगे बच्चा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूँ, ये एग्जाम में आया हुआ बहुत बार क्वेश्चन है और इस पे क्वेश्चन भी आता है और कंफर्म आता है, हंड्रेड परसेंट कंफर्म आता है क्वेश्चन इसमें, ठीक है। तो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। तो आपको क्या निकालना है, इंटेंसिटी और फेज के बीच में कुछ रिलेशन डिराइव करना है। तो हम लोग अगर इंटेंसिटी की बात करें तो हमारे पास इंटेंसिटी का फॉर्मूला ये था, I is equal to, याद होगा पीछे अगर हम चलें तो ये था अंडर रूट में आई वन, या सिंपली आप बोलो I one plus I two plus two root I one I two cos phi, अगर यहाँ कांस्टेंट को वन मान ले तो ठीक है। आई वन ना था तो वो आई ए और आई बी था, आई वन आई टू ना था, यहाँ पे क्या था आपके पास, आई ए और आई बी था, तो आप इसको ऐसे लिख लो, I A plus I B plus two under root I A I B cos phi. अब for coherent source of light I A और आई बी आपस में क्या है, इक्वल है, और वो किसके बराबर है, आई नॉट के बराबर। रखते हैं यहाँ पर I is equal to मिलेगा I naught plus I naught plus two under root I naught I naught cos phi. समझते जाएँगे आप। So I is equal to मिल गया टू आई नॉट इधर मिल गया, और अंडर रूट से बाहर आ जाएगा तो ये भी क्या हो जाएगा, सिर्फ आई नॉट कॉस फाई। कोई तकलीफ? इन दोनों में से हमें कॉमन दिख रहा है twice of I naught one plus cos phi. कोई दिक्कत है? अब मैं आपको एक दिक्कत दे रहा हूं यहां पर, थोड़ा सा समझा रहा हूं, समझने का प्रयास करिएगा। मैथमेटिक्स में दो फॉर्मूला बहुत फेमस है, पूरी इंटीग्रेशन अगर आपने पढ़ लिया होगा तो ये दो फॉर्मूले बहुत भयंकर यूज हुए होंगे, है ना। एक होगा वन प्लस कॉस थीटा, इसकी जगह आप लिखे होंगे बार बार two cos square theta by two, याद आ रहा है क्या कुछ? और एक फॉर्मूला आया होगा वन माइनस कॉस थीटा, ये आया होगा two sine square theta by two, बहुत फेमस फॉर्मूला है। पूरे इंटीग्रेशन में जहां जहां वन प्लस कॉस थीटा उसकी जगह two cos square theta by two और वन माइनस कॉस थीटा है तो two sine square theta by two आपको लिखना पड़ेगा। अगर ऐसा लिखा हो one plus cos two theta लिखा हो तो इसको आपने लिखा होगा टू कॉस स्क्वायर थीटा, मतलब यहाँ जो भी एंगल था इसका आधा हो जाता, जैसे थीटा था तो theta by two, two theta था तो ये क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। समझ में आ रहा है? अब जैसे अगर यहां लिखा होता one minus cos two theta लिखा होता तो क्या लिखते हैं जल्दी बताइए, टू साइन स्क्वायर थीटा। ये पूरे इंटीग्रेशन में सबसे जबरदस्त यूज होने वाला फॉर्मूला था, आपने यूज किया होगा। ये कहां से फॉर्मूला आया था? ये कॉस टू थीटा का फॉर्मूला आता है। यहां से कॉस टू थीटा की वैल्यू होती है, इसको इधर ले जाओगे तो क्या मिलेगा, two cos square theta minus one. समझ में आ रहा है? और यहां से भी आप चाहो तो कॉस टू थीटा का फॉर्मूला एक और फॉर्मूला निकलेगा, इसको इधर ले जाओ तो इसको इधर लेते आओ तो cos two theta equal to मिल जाएगा, यहां से निकालोगे तो मिलेगा one minus two sine square theta equal to cos two theta.
और यहाँ से निकालोगे तो क्या मिलेगा, cos two theta equal to मिलेगा two cos square theta minus one. ये आपके पास कॉस टू थीटा का फॉर्मूला था, वहाँ से ये फॉर्मूला आया था, ठीक है। पूरी मैथमेटिक्स में इंटीग्रेशन अगर आपने कभी भी आर डी शर्मा लगाया होगा तो मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ पूरी आर डी शर्मा में जबरदस्त ये फॉर्मूला यूज हुआ है, अगर आप लगाए होंगे तो। आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो हम लोग क्या करते हैं बेटा, जैसे यहाँ पर देखा जाए वन प्लस कॉस थीटा की जगह वन प्लस कॉस फाई है, इसकी जगह क्या लिख सकते हो, two cos square phi by two लिख सकते हैं। तो चलो क्या मिलेगा, I is equal to two times of I naught, और ये हो जाएगा two cos square phi by two. Bracket में आपके पास रीजन होगा one plus cos theta equal to होता है two cos square theta by two. कोई दिक्कत? अब आप क्या करेंगे, थोड़ा सा मेहनत करेंगे और मल्टीप्लाई कर लेंगे आप, और आपके पास जो फॉर्मूला आएगा वो कुछ इस प्रकार से आएगा। फॉर्मूला क्या आ गया बेटा आपके पास, फाइनल फॉर्मूला आपके पास आ गया I is equal to two two जा four times of four I naught cos square phi by two. बात समझ में आई? नोट करिए, फिर इसका हम एक ग्राफ प्लॉट करेंगे, फटाक से नोट करिए इसको। तो देखिए अब हमारा जब हमें ये इक्वेशन आ गया I is equal to four times of I naught cos square phi by two, तो इंटेंसिटी वर्सेस फेज मतलब आई और फाई के बीच में एक ग्राफ प्लॉट करेंगे, और ये ग्राफ आपके पास ydse Young's double slit experiment का ही एक पार्ट है, ठीक है। तो ध्यान से आप समझेंगे और समझने का प्रयास आप सब बच्चे करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम इधर कंस्ट्रक्टिव की बात करें, कंस्ट्रक्टिव, और इधर हम बात कर लें destructive, D E S T R U C T I V E, तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में फाई की वैल्यू कितना था, किसी बच्चे को याद है क्या? फाई की वैल्यू वन था, मारेंगे दांत टूट जाएगा दोनों का, पेट में घुस जाएगा। देखो फाई की वैल्यू क्या था, plus minus two n pi ना, और डिस्ट्रक्टिव के लिए क्या था, plus minus two n plus one into pi. आप थोड़ा सा ध्यान से समझोगे बेटा, आप समझोगे तो भी समझ में आएगा, थोड़ा दो मिनट कंसंट्रेट करोगे आ जाएगा, ठीक है। तो अगर हम कंस्ट्रक्टिव की बात करें तो कंस्ट्रक्टिव की जगह था plus minus two n pi, and अगर इधर डिस्ट्रक्टिव की बात करें तो फाई की वैल्यू था plus minus two n plus one into pi. Clear? अब ध्यान से देखना, बहुत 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 ध्यान से। एन की जगह क्या क्या पुट कर सकते हो?
वन टू थ्री फोर फाइव। अगर यहाँ एन की जगह जीरो पुट करोगे तो क्या मिलेगा? फाइव की वैल्यू जीरो। वन पुट करोगे तो कितना आएगा? प्लस माइनस टू पाई ना। टू पुट करोगे तो, टू पुट करोगे तो कितना आएगा? Plus minus four pi. Three put करोगे तो plus minus six pi and so on, ऐसे चलेगा। ठीक है। सिमिलरली अगर हम बात करें डिस्ट्रक्टिव की, एक समझ जाओगे तो दोनों दूसरा तुरंत आराम से समझ में आएगा। अगर हम डिस्ट्रक्टिव की बात करें तो इसमें अगर एन की जगह आप जीरो रखो तो क्या मिलेगा? Plus minus pi. एन की जगह वन रखो तो क्या मिलेगा? Plus minus three pi. N की जगह टू रखो तो क्या मिलेगा? Plus minus five pi and so on, ऐसे चलेगा। ठीक है। अब हम प्लीज ध्यान सुनो, ध्यान सुनो। अब अगर हम कंस्ट्रक्टिव में इंटेंसिटी देखना चाहते हैं, अगर मान लेते हैं कंस्ट्रक्टिव का इंटेंसिटी यहां देखना चाहते हैं तो कितना आएगा? तो कंस्ट्रक्टिव के केस में थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा, फॉर्मूला आया था I is equal to four times of I naught cos square phi by two, यही था ना। अब ध्यान से देखना, बहुत जरूरी बात बता रहा हूं। अगर कॉस की जगह आप जीरो रख दो या टू पाई रख दो या फोर पाई रख दो या सिक्स पाई रख दो, कुछ भी रख दो, अगर मैं जीरो रख दो तो क्या मिलेगा? जीरो जाएगा कॉस जीरो, और कॉस जीरो की वैल्यू कितनी होगी? वन। इसका मतलब आई ये मैक्स हो जाएगा, कितना होगा? I max की वैल्यू कितनी आ गई जल्दी बताओ? Four times of I naught, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी? वन। समझ आ रहा है? चाहे आप जीरो रखो, चाहे टू पाई रखो, चाहे फोर पाई रखो, चाहे सिक्स पाई रखो, हमेशा इसकी वैल्यू क्या मिलेगी? वन। इसका मतलब कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के केस में जो इंटेंसिटी होगी वो क्या होगी? Four times of I naught. अब डिस्ट्रक्टिव में चलते हैं, I mean की बात करते हैं। अब डिस्ट्रक्टिव में एन की जगह आप, सॉरी यहां कहां गया आपके पास फॉर्मूला क्या है? I min is equal to four times of I naught cos square phi by two. अब मुझे क्या करना है? मिनिमम बनाना है। इसका मतलब अब हम फाइव की जगह क्या रखेंगे? पाई, डिस्ट्रक्टिव वाली वैल्यू रखेंगे। और cos pi by two, pi by two मतलब कॉस नब्बे, कॉस नब्बे कितना हो जाएगा? कॉस नब्बे कितना हो जाएगा? जीरो। तो ये पूरा का पूरा क्या हो जाएगा? जीरो। तो I mean की वैल्यू कितनी मिल गई बच्चों? जीरो। इसका मतलब आपको एक मोटी मोटा बात समझ में आना चाहिए कि कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के अंदर अगर coherent source of light use हो रहा था तो इंटेंसिटी मैक्सिमम होगी वो four times of I naught के बराबर होगी। और अगर डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस की बात करें तो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के अंदर अगर दो coherent source of light use हो रहे थे तो इंटेंसिटी कितनी आ जाएगी? जीरो। कब आएगी जीरो? पाई पर भी आएगी, थ्री पाई पे भी आएगी, फाइव पाई पे भी आएगी एंड सो ऑन। अब देखो जरूरी चीज, थोड़ा ध्यान से देखना, समझने का प्रयास करना प्लीज। कोई बच्चा बात करने का प्रयास नहीं करेगा, कोई भी बच्चा। इसको मैं थोड़ा छोटा कर लूं कि कहां से ये भी घूमने का प्रयास कर रहा है। थोड़ा सा छोटा कर लूं कि आपको ग्राफ समझ में आ जाए, ठीक है। ये तो दिख रहा होगा सबको visible. Please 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 ध्यान से सब सुनेंगे। हो गया बेटा ये सीधा, ये ऐसे। अब देखो एक तरफ एक लाइन आपको इंटेंसिटी को रिप्रेजेंट करेगा, ये किसको रिप्रेजेंट करेगा? इंटेंसिटी आई, ठीक है। और ये किसको रिप्रेजेंट करेगा? फाई। कहां कहां पर? जीरो, थोड़ा ध्यान सुनो, पाई, टू पाई, थ्री पाई, चार पाई, पांच पाई, छह पाई, सात पाई। इधर ए बेटा बात नहीं, minus pi, minus two pi, minus three pi, minus चार पाई, माइनस पांच पाई। अरे खुश हो जा रहे हैं सब तुरंत। हाँ ठीक, ध्यान से सुन मेरे लाल। अब यहां पर हम बोल लेते हैं I max, इसको क्या बोलेंगे? I max का मतलब इंटेंसिटी मैक्सिमम। इसके लिए भी एक लाइन हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं, ये हो गया मैक्सिमम के लिए, ठीक है। एक लाइन हमने ऐसे ड्रॉ कर लिया, आप अब चाहो तो नहीं भी ड्रॉ करो तो कोई दिक्कत नहीं है। अब थोड़ा सा ध्यान से कर्व बनाएंगे हम लोग। जीरो पर इंटेंसिटी कैसी होगी, कितनी होगी? Four times of I naught. मतलब ये जो इंटेंसिटी होगी I max, इसकी वैल्यू कितनी होगी? Four times of I naught, zero degree पर। कोई दिक्कत? एक सौ अस्सी पे क्या हो गया? ये कर्व ऐसे जाएगा, एक सौ अस्सी पे जीरो, ठीक है, यस नो। अब फिर हम बात करें, आ, एक सौ अस्सी हो गया, फिर टू पाई पे कितना हो गया? टू पाई पे कितना हो गया? Four times of I naught. तो थोड़ा सा कर्व मैं इस तरीके से बना लेता हूं, ऐसे ऐसे कर्व चलेगा, ऐसे। टू पाई पे फिर से क्या हो गया? Four times of I naught, ठीक है। थ्री पाई पे कितना होगा बताओ? फिर से जीरो, थ्री पाई पर जीरो, चार पाई पे फिर से कितना हो जाएगा? बात समझ में आ रही है क्या क्या कर रहा हूं? पांच पाई पे जीरो, छह पाई पे फिर मैक्सिमम, सात पाई पे जीरो, एंड सो ऑन। ऐसे इधर भी चलेगा। माइनस पाई पे कितना होगा? माइनस पाई यहां दिखाएगा, माइनस पाई पे जीरो, टू पाई पर मैक्सिमम, थ्री पाई पर जीरो, फोर पाई पर मैक्सिमम, फाइव पाई पर जीरो, ठीक है। कर्व समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? Yes no. अब जब हम लोग ydse पढ़ेंगे ydse का मतलब होता है youngs double slit experiment. तो मैं आपको एक हिंट दे रहा हूं, थोड़ा सा बच्चा कोई प्रयास नहीं करेगा, बस समझने का प्रयास करेगा, बात का प्रयास थोड़ा भी नहीं। मैं आपको दिखाता हूं, ये हो जाएगा आपके पास ब्राइट फ्रिंज, उसके बगल में क्लोन करेंगे और ये हो जाएगा आपके पास डार्क फ्रिंज। मतलब जहां इंटेंसिटी मैक्सिमम वहां ब्राइट, जहां इंटेंसिटी मिनिमम वहां डार्क। फिर कैसा होगा जल्दी बताओ? फिर ब्राइट, फिर डार्क, आवाज नहीं बेटा, आवाज नहीं। फिर कैसा होगा? ब्राइट, नॉट वाइट, ब्राइट। फिर कैसा होगा? डार्क। फिर कैसा होगा? ब्राइट, एंड सो ऑन, इस तरीके से। फिर इधर क्या मिलेगा? देखो ब्राइट है तो यहां पे इंटेंसिटी मिनिमम है तो क्या होगा? डार्क। फिर इंटेंसिटी इधर कैसा होगा? ब्राइट। बच्चा बात नहीं प्लीज। फिर इंटेंसिटी अगला डार्क, फिर नेक्स्ट। इस तरीके से आपके पास पैटर्न कंटिन्यूअसली क्या होगा? बनता चला जाएगा। और यहां जो इंटेंसिटी मिल रहा है वो कितना मिल रहा है? 4 टाइम्स ऑफ आई नॉट। बात समझ में आ गई? यस नो? बनाइए फटाफट कर्व। चलिए, सो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है Young's double slit experiment. Young's double slit experiment confirm है बेटा, इससे क्वेश्चन आएगा, 5000% कंफर्म है कि इस पे एक क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो ये पूरी टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ये YDSE, Young's double slit experiment। थोड़ा सा ध्यान देंगे और समझने का प्रयास करेंगे। youngs double slit experiment क्या कहता है और कैसे कहता है। सपोज करो हमारे पास दो स्लिट्स हैं, आप लोग सब लोग प्रयास करेंगे समझने के लिए, कोई बच्चा बात नहीं करेगा, ठीक है। ये हमारे पास दो स्लिट्स हैं, ठीक है, ये दो छोटे-छोटे विंडो हैं, इसको हम स्लिट्स भी कह सकते हैं। और ये हमारे पास चूंकि कोहेरेंट सोर्स ऑफ लाइट है, प्लीज जो भी बच्चे हैं थोड़ा शांत हो जाएंगे तो बेहतर होगा।
ठीक है, ये दो हमारे पास स्लिट्स हैं और ये नेक्स्ट हमारे पास एक स्क्रीन है इधर, ये हमारे पास क्या है, एक स्क्रीन है, ये स्क्रीन है। ठीक है बेटा, अब ध्यान से सुनिए।
Yes sir.
हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर एक coherent source of light use कर रहे हैं। थोड़ा ध्यान से हम लोग समझेंगे। एस एक coherent source of light use कर रहे हैं। अब यहाँ से लाइट जाएगा और थोड़ा सा आप लोग ध्यान देंगे ना तो समझ में नहीं आएगा, मैं पहले बताता रहा हूँ, थोड़ा सा भी बात किया तो काम गड़बड़ हो जाएगा। तो यहाँ से लाइट जाएगा तो क्या क्या बनाएगा, एक बनाएगा क्रेस्ट, फिर बनाएगा ट्रफ, मान लो हम येलो से बना लेते हैं ट्रफ, फिर व्हाइट से बनाते हैं क्रेस्ट, फिर येलो से बनाते हैं हम लोग ट्रफ, ऐसे चलेगा। ठीक है, फिर ये जो लाइट अगर यहाँ से निकली है वो लाइट इन दो विंडो से भी निकलेगी। इन दो स्लिट्स का नाम होगा S one and S two, दो स्लिट्स होंगे ये। इन दो स्लिट से भी क्या होगा, फिर से निकलेगा आपके पास एक क्रेस्ट, इससे भी क्रेस्ट और इससे भी क्रेस्ट। फिर क्या निकलेगा, इससे निकलेगा ट्रफ और इससे भी निकलेगा ट्रफ। फिर क्या बनेगा बच्चों, फिर बनेगा क्रेस्ट, इसके भी क्या बनेगा आपके पास, क्रेस्ट, इससे भी क्या बनेगा, क्रेस्ट। फिर अगला क्या बनेगा आपके पास, ट्रफ। थोड़ा ध्यान से समझेंगे ऐसे। फिर इससे भी क्या बनेगा आपके पास, ट्रफ, ऐसे।
अब थोड़ा सा समझने वाली बात है, यहाँ स्लिट S1 और S2 से दो लाइटें निकल रही हैं, एक यहाँ से लाइट निकल रही है क्रस्ट अप क्रस्ट अप करते हुए, एक यहाँ से लाइट निकल रही है क्रस्ट अप क्रस्ट अप करते हुए। अब ये दो लाइट दो तरीके से इंटरफेयर करेंगे, आइदर कंस्ट्रक्टिवली या फिर डिस्ट्रक्टिवली। कंस्ट्रक्टिवली में क्या होगा सोचिएगा ध्यान से, एक वेव का क्रेस्ट दूसरे के क्रेस्ट पे पड़ रहा हूँ या ट्रफ ट्रफ पे पड़ रहा हूँ, इस टाइप के इंटरफेरेंस को हम बोलेंगे कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। और इसके वजह से एक फ्रिंज बनेगा, वो कैसा फ्रिंज बनेगा? ब्राइट फ्रिंज बनेगा। ब्राइट मतलब चमकता हुआ स्क्रीन पे दिखाई देगा वहाँ पर, ब्राइट। और अगर एक के क्रस्ट दूसरे के ट्रफ पे फॉल कर रहा हो या दूसरा का ट्रफ पहले के क्रस्ट पे फॉल कर रहा हो, इस टाइप के इंटरफेरेंस को बच्चों हम लोग क्या बोलेंगे? डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। क्या बोलेंगे? डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। और ये कैसा फ्रिंज बनाएगा? डार्क फ्रिंज बनाएगा। ठीक है, मेरी बात समझ रहे हैं? अगर क्रस्ट क्रस्ट टकराता है या ट्रफ ट्रफ इंटरफेयर कर रहे हैं तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, वहाँ कैसा फ्रिंज बनेगा? ब्राइट। और अगर क्रस्ट ट्रफ को या ट्रफ क्रस्ट को क्रॉस कर रहा है, इंटरफेयर कर रहा है, तो किस टाइप का इंटरफेरेंस बनाएगा? Destructive dark interference. अब थोड़ा सा ध्यान देते हैं, इस फिगर को कंसिडर करते हैं। देखो बेटा, यहाँ य-, मतलब येलो येलो, अगर मैं यहाँ पे फिगर के हिसाब से बात करें तो येलो येलो टकराए या व्हाइट व्हाइट टकराए तो कैसा इंटरफेरेंस? कंस्ट्रक्टिव। और कैसा फ्रिंज बनेगा? ब्राइट। अगर येलो व्हाइट से क्रॉस करती है या, या व्हाइट येलो को क्रॉस करती है तो किस टाइप का इंटरफेरेंस? डिस्ट्रक्टिव। तो यहाँ देखो बेटा, येलो येलो कौन साइड कर रही है, व्हाइट व्हाइट येलो येलो, किस टाइप का इंटरफेरेंस बनेगा? व्हाइट व्हाइट येलो येलो किस टाइप का इंटरफेरेंस बनाएगा? कंस्ट्रक्टिव। यहाँ बना आपके पास कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। और कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए क्या बनेगा, कैसा फ्रिंज बनेगा? ब्राइट फ्रिंज बना। ठीक है, तो बीच में ब्राइट हो गया आपके पास, मान लेते हैं अभी। फिर बताओ, देखो यहाँ पर येलो व्हाइट क्रॉस कर रहा है, फिर यहाँ पे येलो व्हाइट क्रॉस कर रहा है, तो अगला फ्रिंज कैसा होगा? डिस्ट्रक्टिव। डिस्ट्रक्टिव का मतलब डार्क, मतलब कुछ इस प्रकार से बन जाएगा। मैं बना लेता हूँ उसको, चलो उसको फिल कर लेता हूँ, ये ऐसा हो जाएगा डार्क। समझ में आ रहा क्या? फिर आगे बढ़िए, फिर तो देखिए white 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 yellow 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 cross कर रहा है, इसका मतलब अगला कौन सा फ्रिंज होगा? ब्राइट। समझ में आ रहा है क्या? फिर अगला बढ़िए, व्हाइट येलो, अगला कौन सा फ्रिंज बनेगा? कैसा बनना चाहिए? डार्क बनना चाहिए। चलो इसे कॉपी कर लेते हैं, ऊपर भेज देते हैं, ऐसा हो गया आपके पास डार्क।
समझ में आ रहा है क्या क्या? अब यहां बताओ, यहां देखो व्हाइट येलो कैसा फ्रिंज होगा? व्हाइट येलो येलो व्हाइट, किस टाइप का फ्रिंज बनेगा? ये डार्क बनाएगा। कैसा बनाएगा? डार्क। तो हम क्या करते हैं, इस डार्क को करते हैं कॉपी और यहां लाते आते हैं डार्क। समझ में आ रहा है क्या? अगला बताओ क्या होगा? व्हाइट व्हाइट येलो येलो, देखो व्हाइट व्हाइट येलो येलो कैसा बनाएगा? ब्राइट बन रहा होगा। फिर बताओ व्हाइट येलो व्हाइट येलो कैसा होगा? डार्क, नॉट ब्लैक, डार्क। ऐसे बात समझ में आ रही है क्या? इसका मतलब स्क्रीन पे आपको अल्टर बीचों बीच में क्या दिखाई दे रही है बच्चा, जल्दी बताओ, बीचों बीच में क्या दिखाई दे रही है? व्हाइट। बीचों बीच में क्या दिखाई दे रही है? ब्राइट फ्रिंज। उसके बाद डार्क, मतलब आपके पास ऐसा दिखाई दे रहा है, बीच में ब्राइट, बीच में ब्राइट, फिर डार्क, फिर ब्राइट, फिर डार्क, फिर ब्राइट, एंड सो ऑन। इधर भी ऐसे ही आएगा, ब्राइट है तो डार्क, फिर ब्राइट, फिर डार्क, फिर ब्राइट। इस तरीके का एक पैटर्न दिखाई दे रहा है, इसको हम लोग बोलते हैं फ्रिंजेस। और ये ब्राइट और डार्क फ्रिंजेस कैसे बना? Due to constructive and destructive interference. ठीक है, मतलब अगर एक वेव का क्रेस्ट दूसरे के क्रेस्ट से टकरा रहा हो, या टकराना नहीं बोलते उसको, बोलते हैं इंटरफेयर करना। और अगर ट्रफ ट्रफ से इंटरफेरेंस कर रहा हो तो किस टाइप का इंटरफेरेंस बनेगा? कंस्ट्रक्टिव। और कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में कैसा फ्रिंज बनेगा? ब्राइट। और अगर हम बोले एक का क्रेस्ट दूसरे के ट्रफ पे या एक का ट्रफ दूसरे के क्रेस्ट पे फॉल कर रहा हो तो किस टाइप का फ्रिंज बनेगा? डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। वहां पे कैसा फ्रिंज बनेगा? डार्क फ्रिंज। और ये सारे फ्रिंज की विड्थ जो होगी वो सब बराबर होगी, सब बराबर बराबर, चाहे वो डार्क हो या ब्राइट। अभी हम लोग आगे देखेंगे कैसे। यहां तक क्लियर हुआ? अब मैं इसको क्लियर करने के लिए थोड़ा सा और डिटेल में चलता हूं और समझाने का प्रयास करता हूं, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। हमारे पास एक एक्सपेरिमेंट का सेटअप, हमने ये दो लेजर लाइट लगा लिया, मतलब ये sing-, uh, coherent source of light suppose करते हैं, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, इन दोनों लाइट को ऑन करता हूं। ऑन करेंगे तो देखो ये क्या बना रहा है, crest trough crest trough crest trough बनाते हुए वेव चल रहा है क्या? मतलब ये जो स्लिट का पहला वाला पार्ट है ये एस वन है मान लो, और ये क्या है आपके पास एस टू। जैसे कि ये जो सोर्स आपके पास था, देखिए यहाँ, यहाँ पर सेव कर लें, ये एस वन यहाँ था, ये ऊपर वाला बल्ब हो जाएगा और एस टू जो था वो नीचे वाला बल्ब हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे भी क्या बन रहा है, क्रेस्ट ट्रफ क्रेस्ट ट्रफ बनते हुए आगे बढ़ रहा है। यहां से भी क्या बनेगा, क्रेस्ट ट्रफ क्रेस्ट ट्रफ करते हुए आगे बढ़ेगा। अब मैं इसी को वहां दिखाता हूं आपको, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, समझ में आ जाएगा बहुत आसानी से, ठीक है। तो ये देखो क्रेस्ट ट्रफ क्रेस्ट ट्रफ करते हुए आगे जा रहा है। अगर हम इसको बंद कर दें तो ये लाइट बंद हो गई कुछ देर बाद, ये क्रस्ट अप करते हुए आगे बढ़ गई, काम खत्म। ठीक, अब हमको इंटरफेयर करना, इंटरफेयर कब क्या होगा? एक लाइट से क्या कोई इंटरफेरेंस बन रहा है क्या? नहीं ना। अब देखो मैं क्या करता हूं, उसको बंद करता हूं और दोनों को एक साथ ऑन करता हूं। जैसे ही एक दो दोनों को एक साथ ऑन करूंगा तो देखना क्या होगा, इस स्क्रीन पे यहां कुछ बनता हुआ दिखाई देगा। अभी स्क्रीन पे क्या बन रहा है, मैं अगर छोड़ दूं तो थोड़ा ध्यान दे लूं, एक लाइट सिर्फ जल रहा है, ये वाला बंद है अभी, ठीक है, एक लाइट जल रहा है तो स्क्रीन पे कहीं ब्राइट डार्क ब्राइट डार्क बन रहा है क्या कुछ? नहीं, सिर्फ सब या तो सारा का सारा ब्राइट होगा या सारा का सारा डार्क होगा, ऐसा ही कुछ होगा। वेरी गुड। अब मैं क्या करता हूं, दोनों लाइट को ऑन करता हूं एक साथ। जैसे ही दोनों लाइट को ऑन करूंगा तो स्क्रीन पे आपको कुछ बनता हुआ दिखाई देगा। Let's see what happened. अब यहां पे देखो दो वेव आपस में क्रस्ट टफ टकराने लगे। टकराने के बाद आपके पास ये स्क्रीन पे कुछ बन रहा है, देखो एक पैटर्न, बीच में ब्राइट फिर डार्क फिर ब्राइट फिर डार्क एंड सो ऑन, ऐसे अल्टरनेटिवली चल रहा है, चल रहा है क्या? और यहाँ पे इंटरफेरेंस हो रहा है, देखो इंटरफेरेंस हो रहा है, बीच में एकदम ब्राइट वाली आ रही लाइट, सब ब्राइट एक जगह, डार्क वाली एक जगह डार्क इकट्ठा हो रही है, डार्क वाली डार्क जगह इकट्ठा हो रही है, हो रही है क्या? इस टाइप के इंटरफेरेंस को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों? इस इंटरफेरेंस को हम लोग क्या बोलते हैं? कंस्ट्रक्टिव या डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में क्या हुआ? ब्राइट फ्रिंज बना, और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में क्या हुआ? डार्क फ्रिंज स्क्रीन पे फॉर्म हो रहा है। समझ में आ गया? यस नो? अच्छा, अगर अब एक क्वेश्चन इसी में, हम लोग को बहुत सारे भी क्वेश्चन इसमें लगाना होगा। अगर हम एक लाइट को बंद कर दें, मतलब एक स्लिट को बंद कर दें, तो क्या कोई इंटरफेरेंस पैटर्न यहां दिखाई देगा? तो आपका आंसर क्या होगा? देखो कुछ देर में, क्या एक स्लिट को, एक स्लिट को मैंने ऐसे बंद कर दिया, एक जो होल था उसको हमने बंद कर दिया, क्या इंटरफेरेंस पैटर्न है? Interference pattern disappear, bright dark fringes गायब हो गई। अब हम यहां पर, अभी हमने सिर्फ य-, अ, किस कलर का लाइट यूज किया है? ग्रीन कलर का यूज किया। अगर हम कोई और कलर का यूज करें तो क्या होगा? अगर मैं रेड कलर का यूज कर रहा हूं, अलग वेवलेंथ की लाइट यूज कर रहा हूं, तो फर्क पड़ेगा क्या इसकी विड्थ पर? थोड़ा ध्यान दीजिएगा, विड्थ पे देखिए फर्क पड़ रहा है। अब दिख रहा है आपके पास, ये बड़ा विड्थ बन गया, ये बीच में ब्राइट बड़ा हो गया, ये छोटा हो गया, दिख रहा है? अगर मैं यहां पर ब्लू कलर यूज कर लूं, देखिए वेवलेंथ का बहुत बड़ा फर्क पड़ता है, क्वेश्चन आता है एग्जाम में, ठीक है। आप देखो कितने छोटे छोटे बनेंगे, ये देखो छोटे छोटे, दिख रहा है आपके पास, क्लियर हो रहा है? अब इसमें अगर हम इसकी एम्पलीट्यूड कम कर दें, मतलब इस बल्ब की ग्लोनेस इंटेंसिटी कम कर दें, तो यहां से ये भाई साहब क्या हो जाएंगे, धीरे धीरे गायब हो जाएंगे, या बहुत हल्का बनेगा जो कि ना के बराबर होगा। एम्पलीट्यूड हम मैक्सिमम रखते हैं कि आपको दिखाई दे। अगर कोई व्हाइट लाइट कहीं से हमें मिल जाता तो मजा आ जाता, व्हाइट लाइट मिलेगा नहीं। हाँ अभी देखो सेपरेशन बढ़ाने और घटाने से भी होता है। अगर दो स्लिट्स को एक दूसरे के बहुत क्लोज कर दें तो क्या होगा, ये देखो यहाँ पे विड्थ देखना खाली, सेपरेशन बढ़ाने मतलब ये दो स्लिट के बीच की दूरी कम कर दिया गया। यहाँ देखो ब्राइट कितना बड़ा सा हो गया भाई साहब, दिख रहा है? मतलब अभी हम लोग ये सब पढ़ेंगे कि कैसे बड़ा हो रहा है और कैसे छोटा हो रहा है, ये विड्थ कैसा, थ्योरेटिकली भी आपको देखना है। अभी प्रैक्टिकली देखिए, अगर हम इसकी विड्थ को थोड़ा सा बहुत बड़ा कर दें, अब बताओ क्या हो जाएगा, ये छोटे छोटे हो जाने चाहिए। देख लेते हैं हो रहा है कि नहीं आपके पास, आप सबको दिख जाएगा ये छोटे छोटे बन गए। देखिए बहुत सारे पैटर्न दिख रहे हैं। तो कुछ क्वेश्चंस आपको समझ में आ गया, आइडिया यहीं से कि अगर इन दो स्लिट के बीच की दूरी बढ़ा दिया जाए तो ये फ्रिंज विड्थ कैसी हो जाएगी, छोटी हो जाएगी। अगर इनकी विड्थ, इनके बीच की विड्थ को कम कर दिया जाए तो क्या होगा आपके पास, बड़ी हो जाएगी। ये तो लाइट के केस में देख रहे हैं, ऐसा ही इंटरफेरेंस आपके पास पानी में भी होता है। पानी में कैसे होगा अगर मैं आपको दिखा दूं, ये दो हमारे पास टैप है, नल है, अगर इन दोनों को भी ऑन करता हूं तो एक साथ देखिए इंटरफेरेंस पैटर्न बनाएंगे आपके पास, ये भी इस टाइप का पैटर्न बनाएंगे आपके पास। देखिए बन रहा है क्या, ये देखो यहां पर ये पूरा डार्क में जाएगा, ये पूरा किधर जाएगा, ब्राइट में जाएगा। समझ में आ रहा है? यहां भी इंटरफेरेंस होता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ लाइट के केस में इंटरफेरेंस होता है, लाइट इंटरफेरेंस लाइट और साउंड, साउंड में भी होता है। साउंड में अगर आप देखना चाहते हो तो मैं साउंड में भी आपको दिखा सकता हूं। ये देखिए साउंड में भी इंटरफेरेंस होता है, ये देखिए साउंड में भी आपके पास इंटरफेरेंस होता है, लाइट में भी इंटरफेरेंस होता है। दिख रहा है आपके पास, दिख रहा है बीच में कैसे जा रहा है, पैटर्न समझते रहिए, है ना। तो ऐसा नहीं कि इंटरफेरेंस सिर्फ लाइट के केस में होता है, हर जगह इंटरफेरेंस होता है, जहां वेव होते हैं वहां इंटरफेरेंस कंफर्म होता हुआ दिखाई देगा। लेकिन आपको सिर्फ मतलब है किससे, लाइट से, तो हम लोग लाइट पे फोकस करते हैं, ज्यादा कुछ नहीं। क्लियर हो गया? यस नो बच्चों, जल्दी बोलो। अब देखो ये लाइट की आपके पास ग्राफ दिख रहा है, किस एम्पलीट्यूड से चल रहा है, इसकी एम्पलीट्यूड क्या है। अगले वाले के अगर आप ग्राफ एम्पलीट्यूड देखना चाहोगे, इंटेंसिटी भी आप चेक कर लो, इंटेंसिटी भी दिखाएगा आपके पास। इंटेंस, अब मैंने बताया था कल एक ग्राफ बनवाया था, इंटेंसिटी हमेशा क्या हो रहा है, एक ये डार्क के लिए है, ये ब्राइट के लिए, ये डार्क के लिए, ये ब्राइट के लिए। याद करो कल हमने एक फिगर आपको बनवाया था, देखिए ये वाला ग्राफ दिख रहा है, ये इंटेंसिटी कर्व है, बीच वाला जो हाईएस्ट है वो ब्राइट के लिए, जो लोवेस्ट है डार्क के लिए। क्लियर हो रहा है? तो अब आपको youngs double slit experiment समझ में आया। youngs double slit experiment क्या बोलता है कि दो स्लिट से जो वेव्स निकलते हैं वो इंटरफेयर करेंगे तो स्क्रीन पे क्या बनाएंगे, ब्राइट और डार्क फ्रिंजेस बनाएंगे। ब्राइट फ्रिंजेस किसके वजह से बनाएंगे, due to constructive interference. Bright किसके वजह से बन रहा है, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। और डार्क फ्रिंजेस किसके वजह से बनाएंगे, due to destructive interference. Destructive interference में क्या होता है, एक का क्रेस्ट दूसरे के ट्रफ पे फॉल करा, ये होता है। देखो ये है क्रेस्ट ट्रफ, या ये हो गया मान लो ट्रफ क्रेस्ट ना। अगर ऐसा कोई इंटरफेयर करता तो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस बनाते हैं। अगर मान लो ये आपके पास ट्रफ है, ये भी ट्रफ है, ट्रफ ट्रफ एक पे फॉल कर रहे हो या क्रेस्ट क्रेस्ट फॉल कर रहे हो, तो किस टाइप का इंटरफेरेंस बनाएंगे? कंस्ट्रक्टिव। बात समझ में आ गई? यस नो? चलिए इस पे क्वेश्चंस भी आते हैं और भी हम लोग क्वेश्चंस आगे पढ़ेंगे धीरे धीरे। तो नोट करिए heading Young's double slit experiment. सभी बच्चे नोट करें Young's double slit experiment. In Young's double slit experiment, in Young's double slit experiment, bright and dark fringe obtained on a screen, bright and dark fringe fringes obtained on a screen, full stop. Bright fringes obtained due to constructive interference, bright fringes obtained due to constructive interference and dark fringes obtained and dark fringes obtained due to destructive interference and dark fringes obtained due to destructive interference. Paragraph change करिएगा और नीचे लिखिएगा,
और
भैया थोड़ा वॉल्यूम कम कर लीजिए,
गाइस यहाँ पर देखो ये एक नोट है।
ठीक है। ब्राइट फ्रिंजेस, अ, हो गया ना, पैराग्राफ चेंज कर लिखिएगा। Bright fringes is obtained, bright fringes is obtained due to constructive interference, bright fringes is obtained due to constructive interference where crest of one wave, where crest of one wave falls on the crest of other, falls on the crest of other and, and trough of one wave, and trough of one wave falls on the trough of other, falls on the trough of other. Due to this, due to this bright fringe is obtained on the screen, due to this bright fringes is obtained on the screen, full stop. Fringes का spelling F R I N G E S, ठीक है, bright fringes obtained on the screen, full stop, paragraph change. During destructive interference, during destructive interference, crest of one wave, crest of one wave falls on the trough of other, crest of one wave falls on the trough of other and vice versa, vice versa समझ रहे हो ना, and vice versa, comma, uh, sorry, full stop. Due to this, due to this dark fringe is obtained on the screen, due to this dark fringe is obtained on the screen. अब ये फिगर बना लीजिएगा फटाक से आप लोग जल्दी से इसको। चलिए इसमें कुछ क्वेश्चंस अब एक एक नंबर का आता है। पहला क्वेश्चन हो कि इन दोनों स्लिट में से कोई एक स्लिट बंद कर दे तो क्या होगा,
पैटर्न
ये पैटर्न क्या हो जाएगा, डिसअपियर हो जाएगा, जैसा कि आपने अभी देखा है, ठीक है। अगर मैं यहां से ग्राफ हटा दूं और एक लाइट को मैं बंद कर दूं तो यहां पे देखेंगे जो ब्राइट और डार्क फ्रिंजेस थे वो क्या हो जाएंगे, गायब हो जाएंगे। तो मैंने एक लाइट को किया बंद और ये ब्राइट एंड डार्क फ्रिंजेस क्या हो गए, गायब। समझ में आया पहली पा-, कहानी? तो लिखिए पॉइंट नंबर वन नोट में फटाफट। If one of the slit is closed, हाँ नोट में पहला point, if one of the slit is closed,
sir एक बार फिर बोल दीजिए।
if one of the slit is closed then the interference pattern disappear, then the interference pattern disappear. अगर एक स्लिट को क्लोज कर दिया जाए तो इंटरफेरेंस पैटर्न क्या होगा, डिसअपियर हो जाएगा, ठीक है बेटा। अच्छा नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट लिखिए सेकंड पॉइंट, थोड़ा ध्यान दीजिएगा आप लोग। सेकंड पॉइंट क्या है, अगर हम यहां पर ये जो मेरे पास व्हाइट लाइट तो उसमें दिख नहीं रहा, अगर व्हाइट होता तो मैं आपको दिखाता। अगर मैं व्हाइट लाइट यूज करता ये ब्लू या सिंगल कलर के अलावा तो क्या होता, तो यहाँ पर जो फ्रिंजेस मिलते हैं वो कैसे मिलते हैं? वो कलर्ड फ्रिंजेस मिलते हैं। जैसे यहाँ पे अभी सिर्फ आपको क्या दिख रहा है, ब्राइट डार्क ब्राइट डार्क आपके पास दिख रहा था ना। अब वहाँ पे ब्राइट डार्क तो मिलता ही, लेकिन कलर्ड फ्रिंजेस मिलते हैं और साथ में उनकी विड्थ भी क्या होती, अनइक्वल होती। जैसे यहाँ पे इन सब की विड्थ क्या है, देखो इनकी, इनकी सब एक जैसे है ना, तो उन सब की विड्थ भी क्या होती, अलग अलग होती। ठीक है, तो अगला लिखिएगा note number 2, if white light is used, if white light is used as a parent source, if white light is used as a parent source, then the fringes can be colored, then the fringes can be colored and, and have unequal width, and have unequal width, because ऐसा क्यों होता? क्योंकि white light consists of 7 colors and all the colors have different wavelength. ठीक है, तो क्या बोले हम, then the fringes can be colored and have unequal width because, because white light consists of different colors, because white light consists of different colors and all the colors have, and all the colors have different wavelength, different wavelength. Next question, अगर इन दोनों स्लिट्स को हम लोग क्लोज ला दें तो क्या होगा? फ्रिंज की विड्थ क्या होगी? बड़ी हो जाएगी, the width of fringe increases ना। तो लिख लो, if the distance between two slit is small, if the distance between two slit is small, then the fringe width increases, then the fringe width increases. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, मतलब नेक्स्ट पॉइंट। अब जैसे हमने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे हमने दो आपके पास इनका पेरेंट सोर्स सपोज करिए सेम था, यहाँ पर था। अब अगर हम दो इंडिविजुअल सोर्स ऑफ लाइट ले लें, दो अलग-अलग, जैसे इस पिछले फिगर में आप आएँगे तो देखा था ना, एक सिंगल पेरेंट सोर्स है, उससे लाइट निकल के दो स्लिट से पास हो रही थी, है ना, तो वो तो सिंगल पेरेंट सोर्स था। अगर हम बोले दो अलग-अलग, दो स्लिट्स थे एस वन और एस टू, दोनों पे अलग-अलग लाइट लगा दे, ऐसे मान लो ऐसा ही फिगर है, दो अलग-अलग लाइट लगा दिया गया, तो क्या होगा? तो अभी यहाँ पर फ्रिंज पैटर्न बनेंगे, लेकिन position of bright and dark fringe fix नहीं रहेगा। जैसे मैं आपको एक बहुत सिंपल सा एक उदाहरण से समझा दूँ, जैसे मान लो यही अगर हम फिगर को देखें तो हमको यहाँ पता है बीचों बीच में क्या है, ब्राइट है, उसके बाद डार्क, फिर ब्राइट, सॉरी डार्क, फिर ब्राइट, फिर डार्क, फिर ब्राइट, फिर डार्क, एंड सो ऑन चल रहा है। लेकिन अगर हम दो इंडिविजुअल अलग-अलग सोर्स ऑफ लाइट यूज कर लिया जाए यहाँ पर, तो इससे आप ये कंफर्म नहीं कह सकते कि बीच में ब्राइट बनेगा ही बनेगा। हो सकता है डार्क भी बन जाए, हो सकता है ब्राइट बन जाए, आई डोंट नो कौन कहाँ बनेगा। लेकिन अगर आप ऐसा सोर्स यूज किए, देखो आपने फिगर इससे पहले वाले में क्या बनाया था बच्चा, इससे पहले वाले फिगर में आप ऐसे बनाए थे, एक सिंगल फिर दो स्लिट ऐसे, फिर ये स्क्रीन, याद आ रहा है कुछ कुछ। अब इसमें क्या हुआ था, यहाँ पर एक सोर्स यूज किया गया था, ऐसे लाइट निकल रही थी यहाँ से, फिर यही लाइट यहाँ से और यहाँ से पास हो रही थी एस वन एस टू से। तो यहाँ पे आपको कंफर्म है कि बीचों बीच में क्या बनेगा, ब्राइट बनेगा। लेकिन अगर मैं क्या करूँ, ये वाला पोर्शन हटा दूँ, इसको हटा करके यहाँ पर दो सोर्स रख दूँ अलग-अलग, एक एस वन बल्ब यहाँ रख दूँ और एक बल्ब यहाँ रख दूँ, दो इंडिविजुअल सोर्स यूज कर लूँ, तब ये जरूरी नहीं होगा कि बीच में क्या बनेगा, ब्राइट ही बनेगा। Position of bright and dark fringe fix नहीं रहेगा, विड्थ भी फिक्स नहीं रहेगा। बात समझ आ रही है? यस नो? तो एक नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट नेक्स्ट पॉइंट फटाक से। If two independent sources are used, if two independent sources are used instead of coherent source, if two independent source are used instead of coherent source, then the interference pattern is not permanent, then the interference pattern is not permanent and And the position of and the position of bright and dark fringes and the position of bright and dark fringes do not remains fixed. Position of bright and dark fringes do not remains fixed. मतलब ब्राइट और डार्क फ्रिंज की पोजीशन फिक्स नहीं रहेगी। बात समझ में आ गई सबको? यस नो? अब इसका कल हम लोग एक्सप्रेशन देखें, कल नहीं नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसका एक्सप्रेशन देखेंगे, ठीक है। चलिए तब तक के लिए stay home and stay safe.
Sir कल स्कूल आएंगे?